Good afternoon student, बच्चों आज हिंदी की कक्षा में हम हिंदी की गती विदी करेंगे और हमारा विश्य है घड़ी, क्या विश्य है घड़ी, आज हम घड़ी के बारे में जानेंगे बीचाओ, बच्चों घड़ी तो आप सभी ने देखियोंगी, ठीके, तो आज हमने उसी के बारे में जानना हैं और पढ़ना देखिए को ये कुण सी गड़ी है ये है दीवार गड़ी अ enough है सभी के घरों में दिवार गड़ी होंगी हाँ उन गड़ों का अकार्स पर से क्ड़ का centralized होसकता है डिजाइन चींज हो सकता है लेकिन सब का सभी गड़ी समय बताती है तो घरों में जरूर होती है उसके पाद देखो पीटा यह वाली घड़िया है आप लोग पहन के आते हैं स्कूल में बॉइस पहनते हैं श्टाइप की घड़ी ठीक है तो यह वाली घड़ी होती है कुछ ग आज करूने कि अशोक है बहुत तो स्माग घड़ी बनते है ठीके तो कई कर लकारकी घड़िया होती है अधिशल उसके के नंबर दिखाएं और साथी उसमें हमने सूनी लगाई है ठीके रां तो यह घड़ी है और घड़ी हमने एक बनाई है अपनी शीग पर यह हमने अपनी शीग पर घड़ी बनाई है तो हमारे पास देखो कितनी प्रकार की घड़ी है तो देखिए हमारे पास कितनी प्रकार की घड़ी है और घड़ीयों के डिजाइन अलग-अलग है रंग-अलग है लेकिन सबी घड़ीयों पहुँ सुन्दर होती है और हमें समय बताती है चलो आप हम घड़ी के बारे में पढ़ते हैं बच्छे यह घड़ी का चित्र है क्या है यह एक घड़ी का चित्र है घड़ी हमें समय बताती है गड़ी में 12 तक अंक होते हैं घड़ी में बारा तक अंक होते हैं, अंक मिस गिंती, बिटा देखो, ये घड़ी है और इसमें यहां से ये बारा तक अंक हैं, ठीक है, हमें यहां दिखाई हैं, एक, दो, ती, चार, पान, छे, सार, आर, नो, दस, ग्यारा, और बारा, तो घड़ी में कहा तक अंक होते हैं, बचे, घड़ी में बारा तक अंक होते हैं, है न, हमने घड़ी में बारा तक अंक दिखाए हैं, चलिए अगले लाएं देखिए, घड़ी में तीन सुई होती हैं, घड़ी में तीन सुई होती हैं, कितनी सुई होते हैं घड़ी में, तीन क्न पेसे लिए झाता हैं सबसे चोटी वालिन स्वी इया होती है मुटी वाली यह होती है मिनिट की अध्यर गढमिन वार एकने थे जल्द हाई से जल्द चल रहा है तोगरी में कितनी स्वीं है एक, दो, और तीझ, घंटे की सुई, मिनिट की सुई और सेकिन की सुई ठीक है? घरी कई प्रकार की होती हैं, देखो हमने बताया था घरी कई प्रकार की होती हैं, अलग-अलग आकार की होती है, कुछ गोल होती है, कुछ चोकोर होती है, ठीक है, कुछ अलग डिजैन की होती है, और गड़ियों के अलग-अलग रंग भी होते हैं, ठीक है, तो गड़ी कई प्रकार की होती है, अब आज आप अपने घर में सभी बच्चे चर करेंगे, आपके कि दिवार घड़ी हैं कितनी हाथ घड़ी हैं और उनके आकार और रंग कैसे हैं यह आप समने आजो अपज़र्व करना है ठीक है हमारे जीवन में घड़ी का बहुत महत्व है भीटा घड़ी का जो है वह हमारे जीवन में हमारी रोज की जिंदगी में बहुत महत्व है आप हर काम हमारा समय के अनुसार होता है आप स्कूल आते हैं आपका स्कूल टाइमिंग क्या है 7.55 है ठीक है अगर हमारे काम में घड़ी नहीं होगी तो हमें कैसे बता जलेगा कि हमें कितने बचे स्कूल पहुंचना है ठीक है आप लोग जब सुभा सोय होते हैं तो ममा कैसे आवाला राती है अरे उख जाओ छे बच गए स्कूल जाना है तो ममा कहां से देखती हैं समय घड़ी में समय देख देख के बताती हैं आप शान को टूशन जाते हो तो कोई बचे तीन बचे जाते हैं चार बजे जाते हैं तो सबसे बछव गड़ी देखते हैं की देखो क्या टाइम हुआ है और उसके बाद भी जैने के बाद भी एपने टूशन debag अपनी घड़ी चैक करते हो अपनी घड़ी चैक करते हो की डैल मैं घड़ झाना है है ना तो हर काम हम घड़ी के अनुसार करते हैं समय के अनुसार करते हैं आज कल ओनलाइन क्लासे हो रही है आपको लिंक्स किया जाता है कि 920 पर आपकी इंग्लिश की क्लास है तो आप नास्तर करते करते घड़ी पर देखते हो कि बहुत क्या टाइम है जल्दी से नास्तर कर लूँ टाइम हो ज मोबाइल में भी टाइम दिखाई देता है हमें तो आजका हम वाले टाइम भी यूज़ करते हैं उसमें भी देख लेते हैं लेकिन इन घड़ियों की बात ही अलग है घड़ी हमारे जीवन का बहुत जरूरी आंग है ठीक है इसलिए यहां कहा गया कि हमारे जीवन में घड़ी का बहुत महत्व है ठीक है तो बच्चों हमने यह छे लाइने लिखवाएंगे घड़ी के बारे में आपने यह छे लाइने अपनी हिंदी की कॉपी में लिखनी है और बेटा पहले पेस पर आपने घड़ी हिंदी लिखकर घड़ी का चित्र बनाना है और फिर अगले बेश पर आपने उसके बारे में छे लाइने लिखनी है आप अपनी तरफ से भी बहुत संदर संदर लाइने अगर आपको याद हो रही है आ रही है या तो वो भी आप इसमें लिख सकते हैं ठीक है ना तो आपने है नहीं नहीं है गजी है Meter बौह समाना लेने ना प्रया आपके क्वा के लिखना संदरbach का इसके लिखना की ओड़ एक शॉर है कि वाह ज 머نं की पाले बनाने लिखनी तो लिखना से रही है गले सकार अपके है tap bullied क म।ब आपके नहीं है ठीक है कि को फांड खले है लिखना स